Assalamualaikum Welcome to my channel Digital Tech अमीद करता हूँ कि आप साथ ठीक होंगे fit होंगे, अपने घर में होंगे और खुश होंगे आज की हमारी ये वीडियो जिस topic पर है उसका short intro आप लोगे साथ discuss करता जाओ वो ये है कि आज की हमारी ये वीडियो पूरा एक overview होगा freelancing से related आप लोगे साथ ये discussion करूंगा कि freelancing होती क्या है कहां से की जा सकती है यानि कि freelancing है क्या और आप लोगे क्यों से upset से इसको करनी चाहिए तो यानि कि all in one video में जितने मैं पिछले videos में आपको guide किया है वह मैं आपको इस video में इस overview दे दूंगा तो वीडियो को start करने से पहले एक request करना चाहूंगा कि अगर आप लोग मेरे इस channel digital tech channel पर पहली दफ़ा आई हैं तो इस channel को subscribe करने के साथ notification bell icon को all पर जरूर कर दीजेगा ताकि जब भी मैं वीडियो upload करूं तो आपको मेरी video notification आजाए और आप मेरी video कर देख सके अगर आप लोग मेरे इस channel पर पहली दफ़ा आए हैं तो इस channel को subscribe करने के साथ notification bell icon को all पर जरू क्लिक कर दें ताकि जब मैं वीडियो को upload करूं तो आपको मेरी video का notification साथ इसा मिल जाए अब मुझी time को waste के बिना हम अपनी इस video को start करते हैं जैसा के मैं आपको वीडियो के start में बताया कि ये video है किस topic के बारे में इस video का content क्या है यानि के freelancing को अगर आप easy words में समझें के freelancing क्या होती है freelancing को आप दो words में divide करने इस word को एक free में और एक lancing में इसमें से free का मतलब है वह आप समझें के आप free है आप अजाद है कि आप पर कोई restrictions नहीं है आप पर कोई परपंदी नहीं है कि आपने 9 to 5 की job करनी है तभी आपको salary में आपने यानि के hard work करना है तभी आपको salary में आपने overtime लगाना है तभी आपको salary में salary की आपने boss की बाते सुननी है आपने orders मानने है तभी आपको salary में तो ऐसा कोई scene नहीं होता freelancing में freelancing में आप घर पैट कर easily अपना काम करते हैं अपना काम complete करते हैं यानि के freelancing आप लोग जो करते हैं वह easily आप लोग यानि के घर पैट कर easily work कर सकते हैं और work for home कर सकते हैं freelancing में आपको ख़र से बाहर जाने की ज़रूत नहीं परती क्यूंकि freelancing में आप बिलकुल अजाद होते हैं अगर आप इन common words आपको समझाए जाए कि freelancing होती क्या है तो आप समझें के freelancing आप गर में बैठे हैं और आपके आप अपने घर में बैठे हैं और आपके घर में जो मोटर है वह खराब होगी है कोई भी electronic machine है वह खराब होगी है अब आपके पास कोई स्किल नहीं है से सकते है ऑप तो आपन पास ही नहीं है कि की दूलब्लत 모st मीशिन को ठीक कर सके है तो आप क्या करें चैए आपत कि किसी बंडे का स्किल होगी वह काम कर सेगा वновकि बंडे के स्किल होगी तो आपके ल Kell Easy आप से पैसे लेका चला जाएगा गया कि लिए वो एक offline freelancer होगा जो अपने शौप पे बैट रहे किसी कस्टमर का उडर Belgium डिडर में वर्लार logo यहां कि कि offline freelancing कर रहा होगा तो आप लोगों नहें उसको बलाया उससे करवाया उसको पैसे दिया और इसको लोग लापने पुछा देखते हैं रविस गत्ता केसीने सेसी अब्हाइश को करती है पैसे चार्ज करते हैं और वो जाते हैं याँ आप एक online freelancer होते हैं और आप online freelancing कर रहे होते हैं अब online freelancing आप लोगों ने किन website से करनी है major websites कौन सी है वो भी मैंने आपको चार्ण पर बता दिया लेकिन इस video में आपको एक all in one video बना रहा हूं तो इस video में भी आपको यह guide करूंगा आप लोगों ने आप लोगों ने आप लोगों ने जो आप यह freelancing websites से हैं उसमें से मैं आपको एक fiverr है एक guru.com है एक upwork है और एक यानि के freelancer है fiverr, upwork, freelancer और guru.com यह चार ऐसी major websites हैं जो आपको काफी helpful हो सकती है आपके freelancing के career में आप लोग पहले अगर इन पर काम करना चाहते हैं तो पहले इनके बारे में knowledge gain करें इनके बारे में आप लोग tutorial videos देखें ताकि आपको पता चल सके कि इस पर कैसे काम किया चाहता है कैसे इस पर आप लोग काम कर सकते हैं और यह कैसे आपके useful हो सकते हैं करिए करियर में कैसे यह आपको benefit दे सकती है वे आपके fundraising के करियर में तो आप जोब पहले इनके बारे में एक tutorial वीडियो देखे और पिर आप लोग इसको अपने पिर इसको आप लोग use करें ताकर आपको पता चाह सके कि लिए तो किया जाते हैं कियाते हैं कैसे अकाउंट किरियेंट किया है कैसे पैसे च्रूक किया जाता है कैसे इसको आप लोगों यूज करते Communications जुरूरी होगा इसकी tutorial videos आपको देखना ज़रूरी होगी ताकि आपको पता चाल सके किया कि यह work किस तरह करती है इस पर काम किस तरह किया जाता है तो आप पहले इनके बारे में tutorial videos दरूर देखें तो यह जो मैंने आपको website उटाई है यह major website जो आपके काम आ सकती हैं इसके अलाबा भी और वेबसाइट्स होगी मैं इसे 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 पर किसे काम किया जा सकते हैं कैसे इस पर account create कर सकते हैं और कैसे पैसे कमा सकते हैं तो यह थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको एक overview दिया था एक फ्रीलांसिंग से related एक complete जो मैंने यह चोटा सा overview मैंने आपको इस वीडियो में प्रवाइट कर दिया है अगर आप मेरी पिछली वीडियो से नहीं भी देखते तो अगर आप इस वीडियो के देख लेंगे तो आपको थोड़ा बहुत knowledge हो जाएगा बात का तो यह थी आज की वीडियो अगर आपके इस वीडियो से related कोई भी question है या फिर आप लोग मुझे को suggest करना चाते हैं या फिर मुझे कुछ पताना चाते है तो आप लोग comment section में पता सकते हैं comment session आपके लिए हमेशा के लिए on है जिसमें आप लोग अपनी रहे बियान कर सकते हैं यह थी आज की वीडियो थैंक्स लॉचिंग इस वीडियो अपना ख्यार रखेगा दुआ में याद रखेगा चैनल को सब्सक्राइब पर करके रखेगा को और पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि आप जब भी में वीडियो को अपलोड करूँ तो आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए और आप मेरी वीडियो को रेगुलरली देख सकें जब आपको मेरी वीडियो रेगुलर्ली मिर जाएगी और आप मेरी वीडियो के रेगुलर्ली देख लेंगे तो इसे आपको फायदा होगा क्योंकि यह आपके फायदे के लिए ही वीडियो बनाई है ताके आपको पता चल सेके कैसे यानि के फ्रीलांसिंग होती किया और इसके थोड़ा बहुत आपको नोलिज हो जाए बात का थैंक्स पूर वाचिंग अपना क्या रखेगा दौा में आद रखेगा एंड अलाहाफीज